एक मित्र ने प्रश्न पूछा है कि कोई ऐसा मंत्र बताइए जिस मंत्र से सारे चक्र एकदम जागृत हो सके। पहली बात तो ये, इसके बारे में हम बात करेंगे। और दूसरा, उन्होंने एक प्रश्न पूछा है कि क्या कुंजिका का जो मंत्र है, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचय ओम ग्लाम हुम क्लीं जूम सह ज्वालय ज्वालय ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचय ज्वल हम सम लम शम फट स्वाहा, ये जो अथ मंत्र है, क्या ये सारे चक्रों को जागृत करेगा? क्या ये हमारे एनर्जी सेंटर्स पे प्रभाव डालेगा? तो ये दो वीडियोस का एक्चुअली कंटेंट है, क्योंकि कुंजिका के बारे में जब बात करनी है तो कुंजिका के बारे में ही करनी है। तो आ अभी तो राइट नाउ मैं एक पर्सपेक्टिव दे रहा हूं कि क्या हमें हमें हमारे सारे चक्र एकदम से जागृत हो सकते हैं और क्या हमें करने चाहिए, ये दोनों बातें। वेरी फर्स्ट ऑफ ऑल, चक्र जागृत होना एक अवस्था है। चक्र जागृत होना एक परमानेंट परमानेंट सिचुएशन नहीं है। You have to sustain them. If you, हाँ, इतना ज़रूर है कि आपको वही बात है, निपुणता आ गई है तो डिकोड कर सकते हैं आप अपनी ऊर्जा को कभी भी। <clears throat> चक्र जागृत होना, पहली बात तो एक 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 चक्रों से व्यक्ति को जाना चाहिए। संपूर्ण तो शिवत्व मिल जाता है, उसके लिए बहुत त्याग है। हर ऊर्जा को समझना, अपने हर रस को समझना, फिर हर रस को बैलेंस करना, हर एनर्जी सेंटर को बैलेंस करना। देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपके सारे चक्र जागृत हो जाएं तो आपको पूर्णतया पहली बात तो एक ऐसी स्थिति में जीना पड़ेगा कि आप पूरी तरह डेडिकेटेड हैं उसमें, जो आज के लाइफस्टाइल में मुझे नहीं लगता कि हर व्यक्ति के लिए पॉसिबल है। टू बी वेरी फ्रैंक, मैं अतिशयोक्ति की बातें नहीं करूंगा, आडंबर की बात नहीं करूंगा। क्या आप ये मंत्र पढ़ लीजिए, देखो क्या होता है दो दिन के बीच में, दस दिन के बीच में आपके चक्र जागृत होते, ऐसा कभी होता ही नहीं। हाँ, कोई सिद्ध गुरु आपको मिल जाए, उसका केवल हाथ रखना ही बहुत है, वो आपकी ऊर्जा का उसी वक्त ट्रांसफॉर्मेशन कर देता है। वो अपनी ऊर्जा आपको दे देते हैं और वो ऊर्जा आपको कभी नुकसान भी नहीं करती। क्योंकि जब हम मूलाधार की बात करते हैं, जब हम बात करते हैं स्वाधिष्ठान की, जब हम बात करते हैं मणिपुर की, अनाहत की, विशुद्धि की, आज्ञा की, सहस्त्रार की, तो ये आप समझ के चलें कि ये इतना आसान नहीं है। किसी एक चक्र को जागृत करने में ही वर्षों लग जाते हैं। उसको पूर्ण रूप से उसका लाभ उठाने में परस्पर साधना करनी पड़ती है। और अगर आप ऐसा मंत्र चाहते हैं जो कि आपके सारे चक्रों को जागृत कर दे और बैलेंस्ड भी रहें, तो उसके लिए आपको अपना लाइफस्टाइल कंप्लीटली चेंज करना पड़ता है। आपको अपने इंद्रियों पे जो है वो विजय पानी पड़ती है। पहले पहले आपको अपने अपने लोभ, मोह, अहंकार, इन सब चीज़ों से पार जाना पड़ता है। अच्छा फिर बात यह है कि फिर चक्र जागृत करके करोगे क्या? <laughs> परंतु सब लक्ष्य केवल दुनियावी चीज़ें पाना नहीं होता। तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं। लम, सभी जो आपके चक्र हैं, चक्रों के जो बीज मंत्र हैं, लम, वम, रम, यम, इस तरह से जो है है ना? लम, यम, रम, वम, कोई पहले वम लगाता है, कोई रम लगाता है तो ये ये आपको गुरु बताते हैं। कौन से मुख्य चक्र आपके हैं जिनको आप एक्टिवेट करें और वो सारे चक्रों को बैलेंस कर सकें? कौन सा आपका मुख्य चक्र है? ये सब देख के पता चलता है। सबसे पहली चीज़ तो ये है आपके कौन से चक्र जागृत हैं ऑलरेडी, हैं भी कि नहीं है, उल्टे घूम रहे हैं कि सीधे घूम रहे हैं, आपका ऑरा क्या कह रहा है, ये जानना ज़रूरी होता है। तो उसके लिए आपको एक्सपर्ट हेल्प की ज़रूरत डेफिनेटली पड़ती है और अगर आप वो एक्सपर्ट हेल्प चाहते हैं, आप anand ho से डेफिनेटली संपर्क कर सकते हैं। उसके स्लॉट्स बहुत जल्दी जो हैं वो आपके सामने आएंगे प्रॉपर वीडियो के रूप में। तो चक्रों को अगर हमें समझना है और चक्रों को अगर हमें जागृत करना है तो पहली बात तो स्टेप बाय स्टेप चलना है, पहली बात। दूसरी बात, प्राणायाम साथ में बहुत ज़रूरी है, फूड का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, आपके विचारों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप एकदम से, हो सकता है, ऐसा नहीं है कि चक्र जागृत नहीं हो सकते, ऐसी बहुत सारी विधियां हैं। तिब्बत जो कल्चर है उसमें बहुत सारी विधियां हैं, आपके एंशिएंट साइंसेस में बहुत सारी विधियां हैं। अनुलोम विलोम प्राणायाम अपने आप में ऐसा है, है ना, कपालभाति ऐसा है, बहुत सारी विधियां हैं। अग्निसार क्रिया है, फिर उसके बाद में बाह्य क्रिया है, है ना, बंध लगाने हैं, ये ये योग की बात कर रहा हूँ। उसके बाद में मंत्रों की बात है, अलग-अलग बीज मंत्र हैं जो कार्य करते हैं और एकदम से अपना इफेक्ट दिखाते हैं, बहुत तीव्र होते हैं। परंतु क्या हम उस ऊर्जा को संभालने के लिए सक्षम हैं, ये जानना बहुत ज़रूरी है, नंबर वन। नंबर टू, ये बात आप समझ के चलें कि अगर आपने एक बार अपने किसी चक्र को जागृत करा है तो समय के साथ वो धूमिल हो जाता है, आपको उसको सस्टेन्ड रखना पड़ता है और फिर आप दूसरे चक्र की तरफ जाते हैं। मेरे देखे जो मैंने अभी तक समझा है, मैं जो मैं अपने मैं मैंने खुद एक्सपीरियंस करा है, मैं वही बात करता हूँ, ठीक है। तो इसलिए डेफिनेटली आप कर सकते हैं, परंतु नहीं करना चाहिए।
जल्दबाजी किसी भी चीज में हमेशा नुकसान होता है। जल्दी काम शैतान का होता है, ये हमारी कहावत है, है ना, कि जल्दी काम शैतान का होता है। तो इसलिए शैतान, मैं ये नहीं कहता शैतान बन जाएंगे, मेरी बात बुरा मत मानिएगा। मेरा सिर्फ कहने का मतलब ये है कि आप अपने आप को बैलेंस करके चलें और एक एक चक्र की साधना करें। पहले अपने चक्र को जानें, कौन सा चक्र आपका एक्टिव है, किस चक्र की आपको ज़रूरत है, कौन सा चक्र आपका मुख्य है जो बैलेंस कर सकेगा, ठीक है। जिसमें बहुत सारे लोगों का हार्ट चक्रा होता है, कुछ लोगों का रूट चक्रा भी होता है, कुछ लोगों का विशुद्धि भी होता है। ये व्यक्ति व्यक्ति पे डिपेंड करता है, वो एक एक व्यक्ति एक व्यक्ति के प्रश्न पे सबको ये राय नहीं दी जा सकती। तो इसके लिए अगर आप चाहते भी हैं, अपने चक्रों को समझना चाहते हैं, तो आप आनंदो से संपर्क करना चाह कर सकते हैं, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। हम एक आधे घंटे का स्लॉट शुरू कर रहे हैं जिसमें आप अपने चक्रों के बारे में जान सकते हैं, कौन सा मंत्र, बीज मंत्र आपका कार्य करेगा उसके लिए जान सकते हैं, है ना। उसकी सारी डिटेल अलग वीडियो में आपको प्राप्त होगी। तो ये बात थी कि सब चक्रों को एकदम से जागृत कर सकते हैं। अब अगली वीडियो इसी विषय पर मैं अगली वीडियो आपको कुंजिका की देने वाला हूं कि कुंजिका क्या प्रभाव डालता है आपके चक्रों पर, आपकी ऊर्जा पर, और आपकी ऊर्जा पे कुंजिका जब प्रभाव डालता है तो सभी चक्र जब जागृत होते हैं तो सहस्त्रार तक क्या पहुंचती है ऊर्जा, क्या होता है। तो उसी के बीच में एक नया एक सफर हमारा शुरू होगा जिसमें मुद्राएं भी हैं, ठीक है, जिसमें फूड्स भी हैं, जिसमें मंत्र भी हैं। जुड़े रहिए।